Once again welcome back to Web Insights. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं business email के बारे में। अब ये business email क्या होता है? Let me give you an example. Let's suppose आपको एक email आता है Karan Paytm at the rate of Gmail dot com. यहाँ से एक email आता है कि सर आपने एक लाख रुपए जीत लिया है और आपको ये ये काम करना है, उसके बाद आपको ये अमाउंट दे दिया जाएगा। बहुत बार ऐसा होता है कि इस तरह के मेल्स आते रहते हैं और कहीं ना कहीं ये एक बहुत बड़ा स्कैम है, एक स्पैम है। और अगर आप बिज़नेस मेल के पर्सपेक्टिव से देखें, मेल के पर्सपेक्टिव से देखें, तो यहीं से ये पता चल जा रहा है कि ये एक अनप्रोफेशनल तरीका है इस तरह के मेल्स को करने का। यही मेल अगर हमें डायरेक्ट यहाँ से आए लाइक पेटीएम डॉट कॉम और स्टार्टिंग में यहाँ पे लिखा रहे करण एट द रेट, तो कहीं ना कहीं ये एक professional email है और ये email एक ऑथेंटिक email होगा। इस email से कोई भी आपको फेक email नहीं कर सकता। ऑलराइट, क्योंकि ये इस डोमेन का क्या है, एक business email है जो सिर्फ पेटीएम क्रिएट कर सकता है। सो, इस तरह से अगर आपका भी कोई बिजनेस है जिसका आप business email क्रिएट करना चाहते हैं, तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि कैसे आप एक business email क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे आपका डोमेन नेम हो जाएगा पेटीएम की जगह पे और यहाँ पे आप कुछ भी डाल सकते हैं, अपना नाम यहाँ पे हेलो डाल सकते हैं। फॉर एन एग्जाम्पल यहाँ पे हम हेलो डाल सकते हैं। जैसे कि मेरा जो business email है that is hello at the rate web insights dot in. अब मुझे जो भी email करने होते हैं मैं इसी email से करता हूँ। लोग सेंडर देख के समझ जाते हैं कि हाँ ये वेब Insights का email आया हुआ है, कहीं ना कहीं ये एक professional email है। ऑलराइट, तो आज के इस वीडियो में हम यही बात करेंगे कि कैसे हम business email क्रिएट करेंगे और उसे अपने Gmail account से कनेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे Gmail account से कैसे कनेक्ट होगा और क्यों कनेक्ट करना है वो भी हम जान लेते हैं। यहाँ पे मैं अपना Gmail account ओपन करता हूँ जिसका email है it is Anand dot me at the rate of Gmail dot com. Alright, तो यहाँ पे अगर हम कंपोज पे क्लिक करें तो देखिए फ्रॉम में यहाँ पे सेलेक्टेड है मेरा hello at the rate web insights dot in. अगर मैं इस email से मैं किसी को मेल करूँ तो जो सेंडर आएगा वो होगा hello at the rate web insights dot in. अगर मुझे पर्सनल email किसी को करना है तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँगा it is Anand dot me at the rate of Gmail dot com. Alright, और मुझे अगर business email से सेंड करना रहेगा तो मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लूँगा अपना business email और यहाँ पे मैं पार्टिसिपेंट का नाम डाल दूँगा जिसको ये मेल करना है। और जब भी उसको मेल जाएगा तो उसको ये दिखेगा कि ये email इस email से आया है, यानी कि hello at the rate web insights dot in. So I believe आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे ये सारी चीज़ें हम आगे सेटअप करने वाले हैं। एंड नहीं आया तो ऑब्वियसली यार हम आगे एक एक चीज़ें देखते जाएंगे। I need your ten minutes and believe me आप आने वाले टाइम में बहुत आराम से business email क्रिएट कर सकते हैं। And in twenty twenty you should have a business email obviously, अपने बिजनेस को ऑथेंटिक दिखाने के लिए। ऑलराइट, सो गाइज मेरा नाम है आनंद और आप देख रहे हैं वेब इनसाइट। तो चलो यार ये वीडियो शुरू करते हैं।
ऑलराइट, तो यहाँ पे जो एक्टिविटी हम परफॉर्म करने वाले हैं वो दो स्टेप में। सबसे पहले हम free business email क्रिएट करेंगे। इसके लिए आपको गूगल पे जाना है और लिखना है ImprovMX। जैसे आप लिखेंगे आपके सामने ये वेबसाइट आ जाएगी। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जस्ट आपको इस वेबसाइट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डोमेन नेम डालना है। मेरा जो डोमेन है वो है web insights dot X Y Z. आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये डोमेन मैंने जस्ट फ्रेश लिया है ये सारी चीज़ें आपको दिखाने के लिए। तो मेरा जो डोमेन नेम है that is web insights dot X Y Z. Make sure कि आपको यहाँ पे स्टार्टिंग में W W W, S T T P, S T T P S ये सारी चीज़ें यूज़ नहीं करनी है। Just use the domain name here. उसके बाद आपको अपना यहाँ पे email डालना है जिस email से आप कनेक्ट करना चाहते हैं। मतलब कि यहाँ पे आपको अपना एक Gmail account डालना है। मेरे केस में मैंने एक फ्रेश email बनाया हुआ है ऑब्वियसली, सिर्फ आपको <laughs> बताने के लिए। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस email को मैं सिंपली कॉपी कर लेता हूँ। This is Anand eight double zero triple nine at the rate of Gmail dot com. मतलब कि इस email को हम क्या कर रहे हैं, इस email से कनेक्ट करने जा रहे हैं, ताकि अगली बार आप इस email को लॉगिन करके इस email से अपने business email से सेंड कर पाएँ किसी को। कंफ्यूजन है ना, आगे सब कुछ क्लियर हो जाएगा। ऑलराइट, सिंपली हम यहाँ पे क्रिएट फ्री एलियास पे क्लिक करेंगे और ये थोड़ा सा टाइम लेगा। उसके बाद हम डैशबोर्ड में जाएंगे जहाँ पे हम अपना अकाउंट वेरीफाई करेंगे, कुछ DNS setup करेंगे। उसके बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे हमें अपने DNS को कॉन्फ़िगर करना है, यानी कि हमें अपना होस्टिंग सी पैनल ओपन करना है और यहाँ पे कुछ रिकॉर्ड्स दिए हुए हैं, वो हमें क्या करना है, DNS में जाके अपडेट करना है। अब ये कैसे होगा, सिंपली आप जहाँ से होस्टिंग बाय किए हो वहाँ पे क्या करना है, आपको ओपन कर लेना है अपनी होस्टिंग के सी पैनल को। उसके बाद इस एम एक्स को आपको क्या करना है, कॉपी करना है और वहाँ पे ले आके पेस्ट कर देना है। यहाँ पे तीन चीज़ें मिल रही हैं, होस्ट मिल रहा है, वैल्यू मिल रही है, उसके बाद प्रायोरिटी मिल रहा है। प्रायोरिटी यहाँ पे टेन है, उसके बाद होस्ट हमारा एट द रेट है। सिंपली हम लाइन नंबर वन में इसको हम कॉपी कर लेंगे। यहाँ पे देखिए लास्ट में एक डॉट है। कुछ होस्टिंग प्रोवाइडर डॉट को एक्सेप्ट करते हैं और कुछ जगह पे अगर हम डॉट को पेस्ट करें तो वहाँ पे एरर आने लगता है। मेरा जो होस्टिंग प्रोवाइडर है वो डॉट को एक्सेप्ट नहीं करता है। सबसे पहले आपको डॉट के साथ डालना है, अगर डॉट के साथ एक्सेप्ट हो जाए तो आपको और ठीक है, अदरवाइज़ आपको डॉट को रिमूव कर देना है, राइट। मेरे केस में मैं डॉट को यहाँ पे कॉपी नहीं कर रहा हूँ। सिंपली मैं अपना होस्टिंग प्रोवाइडर ओपन कर लिया हूँ, होस्टिंग जहाँ से मैंने लिया हुआ है। ऑलराइट, यहाँ पे मैंने टॉप में सर्च करना है सिंपली DNS।
जोन एडिटर, देखिए यहाँ पे आ गया DNS जोन एडिटर। बहुत सारे सी पैनल में सेम तरीके से होता है, तो आपको सिंपली DNS सर्च करना है, उससे related DNS editor, advance DNS, इस तरह का आपको ऑप्शन आएगा। मैं यहाँ पे अपना डोमेन नेम सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपके केस में डोमेन नेम नहीं सेलेक्ट करना होगा क्योंकि ये होस्टिंग ओरिएंटेड यूज़र एक्सपीरियंस है, यूआई है। आपके केस में हो सकता है दूसरी तरह से हो। जस्ट मेक श्योर कि आपके सामने ये पैनल आना चाहिए जहाँ पे आप एम एक्स को अपडेट कर पाएँ, टी एक्स टी को अपडेट कर पाएँ। ऑलराइट, यहाँ पे देखिए एम एक्स में कुछ नहीं है। अगर कुछ भी होता है तो देखिए यहाँ पे हम डिलीट पे क्लिक करके हमें क्या करना है, उसे सबसे पहले डिलीट करना है। क्योंकि अगर आप इम्प्रूव एम एक्स में देखें तो देखिए यहाँ पे delete previous M X entry का हमें एक इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है। तो यहाँ पे हम आएंगे, एम एक्स पे क्लिक किया हमने, उसके बाद हम यहाँ पे क्लिक करेंगे ऐड न्यू रिकॉर्ड पे। सबसे पहले यहाँ पे हमें एट द रेट डालना है होस्ट नेम में। टी टी एल मतलब कि इसमें जो भी वैल्यू है उसको डिफ़ॉल्ट रहने दें, ये हमारे लिए मैटर नहीं करने वाला है। प्रायोरिटी में यहाँ पे हमें टेन डालना है। आपके में अगर सजेस्ट नहीं कर रहा हो तो सिंपली आपको नंबर्स यहाँ पे डाल देने हैं वन और ज़ीरो, राइट, विच इज़ टेन। उसके बाद यहाँ पे टारगेट में आपको पेस्ट कर देना है पहला वाला record which is M X one dot improve M X dot com. मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ और आपको दिखाता हूँ। ये देखिए इस तरह से मैंने वैल्यूज़ को डाला है, प्रायोरिटी में टेन, टारगेट में टारगेट और यहाँ पे होस्ट नेम। ऑलराइट, उसके बाद हम यहाँ पे ऐड न्यू रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे क्योंकि हमें और एक रिकॉर्ड यहाँ पे डालना है। हम यहाँ पे आएंगे और फिर से नीचे वाला हम कॉपी कर लेंगे। नीचे वाला हमें ऐसे कॉपी करना है और यहाँ पे हमें ले आके क्या करना है, पेस्ट कर देना है। बट यहाँ पे होस्ट नेम में हमें पहले की तरह एट द रेट डालना है। प्रायोरिटी में यहाँ पे ट्वेंटी डालना है क्योंकि आप यहाँ पे देखिए ट्वेंटी यहाँ पे प्रायोरिटी है। सिंपली हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया दूसरा वाला टारगेट या फिर रिकॉर्ड हम बोल लें। उसके बाद मैं यहाँ पे जूम आउट करता हूँ, सिंपली हम सेव पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सेव पर क्लिक करेंगे ये थोड़ा सा टाइम लेगा एंड देखिए यहाँ पे सक्सेस का मैसेज आ गया that your DNS has been saved successfully. Some of cases में यहाँ पे कुछ कैरेक्टर का इशू आने लगेगा, इट्स मीन आपको यहाँ पे डॉट डालना है। अगर आप डॉट डाल रहे हैं तो इसका मतलब आपको डॉट यहाँ से हटा देना है लास्ट में। ऑलराइट, उसके बाद यहाँ पे हम इम्प्रूव एम एक्स में आते हैं और नीचे स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पे देखिए फोर्थ नंबर पे आ रहा है add this T X T entry for S P F support, मतलब कि ये टी एक्स टी वैल्यू है। ऑलराइट, सिंपली हम यहाँ पे क्या करेंगे, इस चीज़ को यहाँ तक कॉपी करेंगे। मेक श्योर यहाँ पे कोई भी स्पेस ना कॉपी हो, राइट। इसे हम लेके आएंगे और यहाँ पे हम क्लिक करेंगे टी एक्स टी पे। सिंपली हमने टी एक्स टी पे क्लिक किया। अब यहाँ पे देखिए बहुत सारे टी एक्स टी रिकॉर्ड हैं। I like to delete this all. मैं सिंपली यहाँ पे सारे डिलीट कर दूंगा और यहाँ पे सबसे पहले हम सेव चेंजेस पे क्लिक करते हैं। उसके बाद हमारा ये देखिए टी एक्स टी पूरा खाली हो जाएगा, राइट। अगर आपके केस में नहीं होता है तो सिंपली आपको क्या करना है, ऐड न्यू रिकॉर्ड पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे ऑब्वियसली आपको यहाँ पे एट द रेट डालना है और उसके बाद यहाँ पे आपको डालना है ये टारगेट वैल्यू जो हमने यहाँ से कॉपी किया था, राइट। उसके बाद हमें क्या करना है, सेव पर क्लिक करना है। देखिए यहाँ पे फिर से हमें एक सक्सेस का मैसेज आ गया, हम चेक कर लेते हैं। टीएक्सटी पे मैंने क्लिक किया, देखिए यहाँ पे वैल्यू है, और एमएक्स पे हमने क्लिक किया, यहाँ पे भी हमारी वैल्यू ऑलरेडी सेव्ड है। उसके बाद हम आ जाते हैं ImprovMX पे। मैं यहाँ पे जूम आउट करता हूँ, हम ऊपर आ जाते हैं। यहाँ पे देखिए एक बटन आपको मिल रहा है चेक अगेन का, सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे। ये थोड़ा सा टाइम लेगा और आपको बताएगा कि आपकी एंट्रीज अपडेट हुई हैं कि नहीं। सम ऑफ केसेस में ये विद इन अ मिनट हो जाता है, लेकिन कुछ केसेस में ये एक घंटे भी लग सकते हैं और कभी-कभी ये 24 आवर्स भी लग जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए email forwarding still need setup का ऑप्शन आ रहा है, मतलब कि अभी भी मेरा email फॉरवर्डिंग सेटअप नहीं हुआ है, मतलब कि मेरे DNS अपडेट नहीं हुए हैं। सो आई बिलीव हम यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे। अगर मुझे वीडियो पॉज करने की ज़रूरत पड़ी तो मैं डेफिनेटली यहाँ पे वीडियो पॉज करके और फिर से वीडियो कंटिन्यू करूँगा। आपके केस में आप यहाँ पे क्लिक करते रहें चेक अगेन हर 10 मिनट पे, मे बी आपके केस में बहुत जल्दी हो जाए। एंड यस, फाइनली ये हमारा email फॉरवर्डिंग एक्टिव हो गया है। मेरे केस में ये 2 से 3 मिनट लगा, आपके केस में हो सकता है और समय लग जाए, तो बिल्कुल आपको परेशान नहीं होना है। एंड ऑब्वियसली कमेंट सेक्शन में आके आपको मुझे गाली नहीं देना है, <laughs> राइट। तो यहाँ पे देखिए हमारा ग्रीन हो गया और मैं थोड़ा सा जूम करूँ, देखिए email फॉरवर्डिंग एक्टिव हो गया। और यहाँ पे अगर हम देखें तो we have just sent you a email to validate your account, यानी कि हमें एक email आया होगा, हमें क्या करना है, अपना ये अकाउंट वेरीफाई करना है। तो हमें अपना Gmail account ओपन करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे वैलिडेट योर अकाउंट का एक email आया है, यहाँ पे एक लिंक है, सिंपली हमें इस लिंक पर क्लिक करना है। जैसे मैंने उस लिंक पे क्लिक किया, देखिए यहाँ पे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, मेक श्योर आप इसे चेक कर लें और क्लिक करें वैलिडेट योर अकाउंट पर, राइट। देखिए यहाँ पे एक मैसेज आ गया, वो भी ग्रीन बैकग्राउंड में, इट्स मीन हमारा email वेरीफाई हो गया। अब बारी आ जाती है अपना email चूज़ करने का या फिर स्पेसिफिक email यहाँ पे डिसाइड करके क्रिएट करने का, राइट। तो यहाँ पे देखिए एक स्टार आ रहा है, मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए एक स्टार वैल्यू आ रही है, सिंपली हम क्या करेंगे, इसे डिलीट करेंगे। अब यहाँ पे आपको वो वर्ड एंटर करना है जो आपको अपने डोमेन नेम के पहले चाहिए। यहाँ पे आप अपना नाम डाल सकते हैं, एडमिन डाल सकते हैं, इन्फो डाल सकते हैं। मेरे केस में मैं चाहता हूँ ये हो जाए Anand at the rate web insights dot X Y Z, मतलब कि हमारा जो email होगा वो होगा Anand at the rate web insights dot X Y Z. उसके बाद इसे किस पे फॉरवर्ड करना है, मेरे केस में जिस email पे आप फॉरवर्ड करना चाहते हैं वो आप डाल देंगे। यहाँ पे मैं यूज़ कर लेता हूँ सेम यही email जिस email से मैंने ImprovMX पे साइन अप किया है। यहाँ पे आप कुछ भी डाल सकते हैं, इट्स कम्प्लीटली चेंजेबल, राइट।
तो आपको यहाँ पे जो भी email डालना है आप वो डाल दीजिए। बेसिकली जब भी इस email पे कोई भी email आएगा वो ऑटोमेटिकली फॉरवर्ड हो जाएगा आपके इस email पे। गॉट इट? मतलब कि इस business email पे कोई भी मेल करेगा वो आपको इस email account पे जब भी आप जीमेल लॉगिन करेंगे आपको मिल जाएगा और आपको पता चल जाएगा कि ये हमारे business email से मेल आया हुआ है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे फॉरवर्डिंग सेटअप कर दिया। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा जूम आउट करते हैं। अब बारी आ जाती है email टेस्टिंग की कि अगर कोई हमारे business email पे मेल सेंड करता है तो क्या वो email हमारे इस email पे फॉरवर्ड हो रही है या फिर आ रही है कि नहीं। तो सिंपली मैं कोई और Gmail account यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ और हम सेंड करते हैं अपने business email पे, जो कि था Anand at the rate web insights dot X Y Z, और यहाँ पे हम लिख देते हैं hello this is just a testing email. Subject में डाल देते हैं I hope it works. उसके बाद हम इसे सेंड करते हैं, राइट। अब ये email हमारे business email पे जाना चाहिए। मैंने किसी तीसरे email से मैंने सेंड किया और अब हम चेक करते हैं कि ये हमारे business email पे आया कि नहीं। यहाँ पे हम थोड़ा सा टाइम होल्ड करते हैं और देखते हैं हमारी business email पे ये मेल आ रही है कि नहीं। तो देखा आपने, यहाँ पे हमें एक मेल रिसीव हो गया, hello this is just a testing mail. अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कि कौन किसको ये email सेंड किया, राइट। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए फ्रॉम में आ रहा है मेरा दूसरा वाला email account which is it is Anand dot me at the rate of Gmail dot com, और यहाँ पे आ रहा है किसको सेंड हुआ है, ये हमारे business email पे आया है। और यहाँ पे देखिए सारी डिटेल्स हमें आ रही हैं, मतलब कि हमारे business email पे जो मेल आया वो हमारे इस Gmail account पर आ गया। अब यहाँ पे हमने मेल तो रिसीव किया, नाउ लेट्स से कि आपको इस मेल का रिप्लाई अपने business email से करना है, तो वो कैसे करेंगे। अब आ जाती है हमारी स्टेप टू। तो इसके लिए यहाँ पे हम अपने Gmail account में कुछ सेटिंग यहाँ पे हम परफॉर्म करेंगे, कुछ सेटिंग चेंज करेंगे। सिंपली हमें यहाँ टॉप राइट में क्लिक करना है, देन हमें क्लिक करना है मैनेज योर गूगल अकाउंट पर। जैसे आप क्लिक करेंगे आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे आपको सर्च करना है लेस। जैसे आप लेस लिखेंगे, देखिए यहाँ पे लेस सिक्योर ऐप आ रहा है। अगर नहीं आ रहा है तो यहाँ पे लेस के बाद आप एक एस लगा दीजिए विच इज़ सिक्योर समथिंग. यहाँ पे हम लेस सिक्योर लिखेंगे, वैसे ही हमारे सामने ये ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली हमें यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे allow less secure app off है, इसे हमें क्या करना है, ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना है, इसे क्लोज कर देना है, राइट। क्लोज करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है। टॉप राइट में देखिए एक सेटिंग का ऑप्शन है, गियर का ऑप्शन है। उसके बाद आपको क्लिक करना है सी ऑल सेटिंग। जैसे आप क्लिक करेंगे आप आ जाएंगे कम्प्लीटली सेटिंग वाले पेज पे। उसके बाद आपको क्लिक करना है अकाउंट्स एंड इंपोर्ट पर।
जैसे आप क्लिक करेंगे ऑब्वियसली आप इस पेज पे आ जाएंगे। Then आपको क्लिक करना है ऐड अनदर email पे। यहाँ पे हम अपने business email को यहाँ पे ऐड करेंगे इस Gmail account में, राइट। सिंपली हम क्लिक करेंगे यहाँ पे। अब यहाँ पे वो नाम आपको डालना है जो नाम business email से सेंड करते समय दिखाए लोगों को। मेरे केस में मैं यहाँ पे डाल देता हूँ वेब Insights आनंद। थोड़ा सा अजीब है बट यस आपको समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ कि यहाँ पे वेब Insights डैश आनंद लिख के जाए उनको कि वेब Insights से आनंद का मेल आया हुआ है, राइट। अब कौन से email को ऐड करना है, वो है web actually Anand at the rate web insights dot X Y Z. Make sure कि यहाँ पे एक्यूरेट डालना है, नहीं तो कोई ना कोई एरर आ जाएगा। नेक्स्ट स्टेप पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगा। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको चेंज करनी है, जैसे कि एस एम टी पी सर्वर में यहाँ पे ये वैल्यू आ रहा है, हम इसे डिलीट कर देंगे और यहाँ पे लिखेंगे S M T T P dot Gmail dot com, right. उसके बाद यहाँ पे आपको अपने Gmail account का, मतलब कि इस Gmail account का आपको यहाँ पे क्रेडेंशियल्स डालना है। क्रेडेंशियल मतलब लॉगिन आईडी और पासवर्ड, राइट। तो मेरा email है Anand eight double zero triple nine at the rate Gmail dot com. उसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड डालना है। मेक श्योर आपके पासवर्ड सही रहें, नहीं तो ये तरीका काम नहीं करेगा। ऐड अकाउंट पे आपको सिंपली क्लिक करना है, राइट। अब यहाँ पे आपको इस email पे एक कोड आएगा, वो कोड हमें क्या करना है, एक्सेस करना है। अब ये email हमें क्या करना है, इसी Gmail account पे एक्सेस होगा ऑब्वियसली। तो हम क्या करेंगे, इस Gmail को ओपन करेंगे। आप देखिए Gmail टीम से जस्ट यहाँ पे एक मेल आ गया, राइट। तो सिंपली यहाँ पे हमने क्लिक किया और यहाँ पे देखिए एक कंफर्मेशन कोड है, इसे हम क्या करेंगे, यहाँ से कॉपी करेंगे और यहाँ पे हम वापस आएंगे और इसे हम क्या करेंगे, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। देखिए हमारा वेरीफाई हो गया, कोई भी एरर नहीं आया, राइट। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक रीलोड कर लेंगे, यानी कि रिफ्रेश कर लेंगे। Now let's say कि आपको अपने business email से किसी को मेल सेंड करना है, वो कैसे करेंगे, सिंपली आपको कंपोज पे क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे फ्रॉम में सेलेक्ट करने का हमें ऑप्शन मिल रहा है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका business email यहाँ पे आपको शो होगा। जैसे मैंने बनाया हुआ है Anand at the rate web insights dot X Y Z. Simply हम यहाँ पे इसके सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जिसको मेल करना है उसका आपको यहाँ पे email डालना है। मैं अपना email डाल देता हूँ यहाँ पे, which is it is Anand dot me at the rate Gmail dot com. इस email पे हम एक मेल करते हैं और टेस्ट करते हैं कि हमारा business email काम कर रहा है कि नहीं। Testing, this is just testing email, right.
हमने ये एक email लिखा। अब इसे हम क्या करेंगे, सेंड करेंगे इस email पर, राइट। उसके बाद हम यहाँ पे सेंड पे क्लिक करते हैं। देखिए मैसेज सेंड हो गया। अब हम अपना email चेक करेंगे और देखेंगे कि हमारे business email से कोई email रिसीव हुआ कि नहीं। यहाँ पे हम दूसरा वाला अपना email हम चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे अपडेट्स में हमें मिल गया वेब Insights से एक मेल आया है, दैट इज़ टेस्टिंग। इस पर हमने क्लिक किया और यहाँ पे अगर हम क्लिक करें तो आप चेक कर सकते हैं, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो मेल आया हुआ है वो Anand at the rate web insights dot X Y Z से आया हुआ है। मतलब कि हमने Gmail account से सेंड किया, बस हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया अपना business email और उतना ही से यहाँ पे देखिए हमें शो हो रहा है कि ये email business email से आया हुआ है, यानी कि Anand at the rate web insight से। I believe आप समझ गए होंगे कि ये सारी चीज़ें कैसे काम कर रही है। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में आप मुझसे बात कर सकते हैं या फिर आप मुझे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। ऑलराइट, यहाँ पे मैं आपको एक डिस्क्लेमर दे देता हूँ कि ये टेक्निक अगर आपके लाइक गूगल अकाउंट पे स्टेप टू वेरिफिकेशन इनेबल है तो ये टेक्निक आपके लिए काम नहीं करेगी। उसके लिए दूसरा तरीका होता है। Do let me know in the comment section कि अगर आपको उस तरीके से या फिर वो भी वीडियो अगर आपको चाहिए तो कैसे करेंगे अगर आपके Gmail account पे स्टेप टू वेरिफिकेशन इनेबल होता है। ऑलराइट, तो I believe आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे business email से हम किसी को भी email सेंड कर सकते हैं। अब यहाँ पे जब भी मुझे नॉर्मल email से सेंड करना रहेगा तो मैं फ्रॉम में ये सेलेक्ट कर लूँगा, और मुझे अगर business email से किसी को कुछ भी सेंड करना रहेगा, रिप्लाई करना रहेगा तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे business email सेलेक्ट कर लेंगे। So this is how you can create email. वहाँ पे आप मल्टीपल email आप इसी तरह से क्रिएट कर सकते हैं, अपने सारे ऑफिस के एम्प्लॉयज़ के email ऐसे ही आप क्रिएट कर सकते हैं। सो यस, आज के वीडियो में इतना ही। I believe आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। यार बहुत एफर्ट्स लगते हैं। ऑलराइट, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then, happy blogging.